नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वैनिला स्ट्रॉबेरी पेस्ट्री। ये बनाने में बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। और आज इसे मैंने बिना अंडे के, बिना अवन के बनाया, वो भी कढ़ाई में इतनी आसानी से बन जाएगी ना, कोई भी स्पेशल मौके पर आप इसे बना सकते हैं। और अभी वैलेंटाइंस डे भी आ रहा है तो उस पर भी बनाएं, खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो आज हम अवन में नहीं, गैस पर ही बनाएंगे कढ़ाई में। तो सबसे पहले गैस को ऑन कर ले, आंच बिल्कुल धीमी कर लें। एक बड़ा सा बर्तन रख दे, उसके अंदर नमक डाल दे। ये इसलिए ऐसा काला है क्योंकि मैं बार-बार इसे इस्तेमाल करती हूँ। या कोई एक रिंग रख दें या कोई स्टैंड, और इसे ढककर अच्छे से गर्म होने दें। जब तक ये गर्म हो रहा है, पेस्ट्री के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये टिन ले लिया। आप चाहे तो स्क्वायर भी ले सकते हैं, पर इसमें क्या होगा, डायरेक्ट हम अच्छे से कट कर पाएंगे और कुछ भी वेस्ट नहीं होगा। तो इस तरह से टिन मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाता है। ऑयल लगा लेना है, बटर पेपर इस साइज़ का कट करके अच्छे से लगा लेना है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप ऑयल लगाकर मैदा छिड़क लें और एक्स्ट्रा का निकाल लें। टिन भी तैयार है। अब बैटर के लिए एक बाउल में हम एक कटोरी दही डालेंगे और आधी कटोरी तेल। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो तेल है फ्लेवरफुल, जैसे कि सरसों का तेल, ऐसा नहीं लेना है, सिंपल रिफाइंड ऑयल लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद पतली जाली वाली छन्नी रख देनी है। इसमें आपको डालना है डेढ़ कटोरी मैदा, आधी कटोरी पीसी हुई चीनी, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर। इन सबको अच्छे से छान लेंगे। मैं छानती इसलिए हूँ क्योंकि जो केक है ना अच्छे से राइस होगा। और दूसरी बात यह है कि मैं जो चीनी है ना, पीसी हुई चीनी, वो मैं घर पे तैयार करती हूँ। तो कई बार क्या होता है कि पीसते वक्त थोड़े बहुत दाने रह जाते हैं जो हमको दिखते नहीं हैं। तो इस तरह से छान ले। अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने ना एक कटोरी दूध ले लिया। ये मैंने उबाल कर बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था, यानी कि रूम टेम्परेचर वाला आपको दूध लेना है। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है और बैटर इस तरह से होना चाहिए। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इस तरह से होनी चाहिए। आप बैटर के अंदर आप एट नंबर लिख के देखें या फिर रिबन कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। तो बस अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जितना वेनिला एसेंस और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमारा जो तैयार किया हुआ टिन है उसके अंदर हम ये बैटर को डाल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बैटर को इस तरह से डाल दिया है। डालने के बाद आपको दोनों साइड से इसे पकड़ना है और टैप टैप करना है। इससे क्या होगा, एयर बबल्स ख़त्म हो जाएंगे और आपका केक अच्छा जालीदार बनेगा। बर्तन भी अच्छे से गर्म हो गया है, आप देख सकते हैं। रिंग रख सकते हैं या फिर इस तरह से कोई स्टैंड या कोई कटोरी को उल्टा करके भी रख सकते हैं। टिन को रख देना है, इसे ढक देना है और बीस से पच्चीस मिनट तक इसे बिल्कुल धीमी आंच पर बेक होने देना है। ध्यान रखिएगा आंच बिल्कुल धीमी होनी चाहिए जब तक ये बेक हो रहा है। मैंने यहाँ पर स्ट्रॉबेरीज़ ले ली है, आप देख सकते हैं एक पैकेट जितनी ली है।
इसको मैंने अच्छे से वॉश करके कपड़े की मदद से पोंछ लिया है। इसके ऊपर का जो ग्रीन वाला पार्ट होता है उसे निकाल कर चार टुकड़ों में से काट लेना है और मिक्सर जार के अंदर इसे हमें डाल देना है। इसी के साथ एक चौथाई कप इसके अंदर हम पानी डाल देंगे और ढककर इसे हम पीस लेंगे। अच्छे से पीसना है, कोई भी टुकड़ा रहना नहीं चाहिए और अगर रह जाता है तो आप इसे छान ले। मैंने यहाँ पर अच्छे से पीस लिया और आप देख सकते हैं एक स्मूथ सी हमारे पास पेस्ट आ गई है। अब हम गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रख देंगे और इसके अंदर हमें कुछ भी नहीं डालना है, डायरेक्ट ये पीसी हुई स्ट्रॉबेरीज डाल देनी है। साथ ही साथ आधा कप इसके अंदर हम चीनी डाल देंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले आप स्ट्रॉबेरी को चख लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर आधा कप ही डाली है, बस लगातार चलाते हुए इसे पकाए तकरीबन चार से पाँच मिनट तक। आप देख सकते हैं जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ना ये गाढ़ा होता जाएगा। तो ये हमारा ग्लेस तैयार है। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। और आप देख सकते हैं गैस को मैंने बंद कर लिया है और ये थोड़ा चिपचिपा होना बस इस तरह से होना चाहिए। और ये ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं एकदम गाढ़ा हो गया, एकदम ग्लेस हमारा तैयार है स्ट्रॉबेरी का। अब यहाँ पर ना विप क्रीम को भी हम विप कर लेते हैं क्योंकि केक बेक हो रहा है, हमारे पास टाइम है। एक बाउल ले लिया है। ये सिल्वर मार्क की विप क्रीम आती है, आप और कोई भी कंपनी की ले सकते हैं। ये नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम होती है, मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाती है। ये ना मैंने एक कप ली है, बस इसे हमें अच्छे से विप करना है। तो वैसे तो इसे इलेक्ट्रिक बीटर से किया जाता है, वो सभी के घरों में अवेलेबल नहीं होता है, तो आप इसे ब्लेंडर से भी कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक बीटर से तीन से चार मिनट में हो जाता है और ब्लेंडर से आप करेंगे ना तो पाँच से छः मिनट लगेंगे। थोड़ा सा वक्त लगेगा पर हो जाता है, बस लगातार चलाते जाना है और स्टिफ पिक्स आने तक इसे आपको विप करना है। और ये जो विप क्रीम होती है वैसे तो हम इसे फ्रीज़र में रखते हैं, पर जब आपको ये पेस्ट्री बनानी हो तो एक घंटा पहले ही आप इसे बाहर निकाल कर रख दें। आप देख सकते हैं जैसे कि ये ब्लेंडर से चिपक रही है ना, बस इस तरह से होने तक आपको इसे करना है। हमारी विप क्रीम भी तैयार है, ग्लेज भी तैयार है। तकरीबन यहाँ पर पच्चीस मिनट हो गए और हमारा केक भी अच्छे से बेक हो गया है। कहीं से भी आप देख सकते हैं कच्चा नहीं है, बीच से डाल के देखा है, साइड से। बस इसे बाहर निकाल कर आपको इसे अच्छे से बाहर रख कर ही ठंडा कर लेना है, क्योंकि जब इसे हम गरम गरम निकालते हैं ना तो क्या होता है, कई बार टूट जाता है, कई बार निकलता नहीं है। तो ये अच्छे से ठंडा हो गया है, बाहर रखा था मैंने। अच्छे से ठंडा होने के बाद नाइफ़ लेना है, इसकी साइड्स को अच्छे से क्लियर करके थोड़ा सा टैप टैप करेंगे, काफ़ी आसानी से निकल जाएगा। अब ये बटर पेपर को हम इस तरह से निकाल लेंगे और इसे एकदम सीधा कर लेंगे। और इसके ऊपर का जो लेयर है ना थोड़ी सी हम कट करेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि क्या ये राइज़ होता है ना, जैसे कि केक है ना फूलता है, तो इससे क्या होगा, एक लेवल चाहिए हमें पेस्ट्री के लिए। तो मैंने इस तरह से थोड़ा सा निकाल लिया, वो आप खा लीजिएगा और इसे तीन लेयर में डिवाइड कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तीन की, आप चाहे तो दो भी कर सकते हैं और चार भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन की अच्छे से हो गई है। अब एक लेयर पर हम ये शुगर सिरप लगाएंगे। इसके लिए आपको दो चम्मच पीसी हुई चीनी लेनी है, उसके अंदर आधी कटोरी पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो शुगर सिरप से क्या होता है, लंबे समय तक है ना, आपका जो पेस्ट्री हो या फिर केक हो ना, काफ़ी अच्छे मॉइस्ट रहता है और और टेस्टी लगता है। शुगर सिरप डालने के बाद हमारी जो व्हिप क्रीम थी, मैंने वो पूरी लेयर पर लगा ली है। अब इसके ऊपर ये दूसरी लेयर को रखेंगे, इसके ऊपर भी हम शुगर सिरप लगाएँगे। इससे काफ़ी लंबे समय तक एकदम सॉफ्ट, एकदम मॉइस्ट हमारी पेस्ट्री आएगी। बस शुगर सिरप लगाने के बाद फिर से हम इस तरह से व्हिप क्रीम अच्छे से लगाएँगे। आप देख सकते हैं लगाने के बाद हमने जो हमारी तीसरी लेयर है वो भी हमने रख दी है। इस पर भी हम इस तरह से ही शुगर सिरप को डालेंगे और अब हमें व्हिप क्रीम की मदद से इसको पूरा कवर कर लेना है। इसकी जो साइड्स है अच्छे से पूरे आपको कवर कर लेना है। और आप देख सकते हैं इस टिन में बनाने से क्या फ़ायदा होगा कि कुछ भी साइड्स इसकी निकलेगी नहीं, कुछ भी वेस्ट नहीं होगा। तो अगर आप पेस्ट्री बना रहे हैं तो यही टिन लेकर आए और बनाएँ, मैं ऐसा प्रेफर करती हूँ। पर आप चाहें तो वो जो स्क्वायर आता है टिन उसमें भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा अच्छे से मैंने इसे व्हिप क्रीम से कवर कर लिया है। और अब मैंने यहाँ पर ना स्क्रेपर ले लिया, आप कोई थिन जो कार्ड आता है ना वो भी ले सकते हैं। इससे क्या होता है ना अच्छे से ही लेवल हो जाता है। ये जो थोड़ा मैसी लग रहा है ना, इससे क्या होगा एकदम स्मूथ हो जाएगा अच्छे से। आप देख सकते हैं जैसे मार्केट में होता है, बस इस तरह से आपको पूरा अच्छे से कर लेना है। तो यहाँ पर अब ये हो गया है, अब इसको ना हम कट कर लेंगे। तो पेस्ट्री मैंने यहाँ पर चार पीसेस किए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार पीसेस करने के बाद इसे हम थोड़ा-थोड़ा अलग-अलग कर लेंगे और देख सकते हैं कितनी परफेक्ट और कितनी बढ़िया लेयर हुई है। अब हमारा जो बनाया हुआ ग्लेज़ है वो इस तरह से हम ऊपर डालेंगे और ये ग्लेज़ आप काफ़ी दिनों तक रख सकते हैं, फ्रिज में, कंटेनर में भर के रख दीजिए और काफ़ी चीज़ों में, डोनट्स में, केक में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये सभी के साथ। तो बस इस सारी पेस्ट्रीज़ के ऊपर हम थोड़ा-थोड़ा लगाकर इसे फैला लेना है, पूरा स्प्रेड कर देना है, ज़्यादा नहीं डालिएगा, बस थोड़ा डालकर स्प्रेड कर ले। अब यहाँ पर ना व्हिप क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में एक नोज़ल डालकर व्हिप क्रीम जो बची हुई थी मैंने डाल दी और इस तरह से छोटे-छोटे फ्लावर्स बना रही हूँ। आप चाहे तो एक बड़ा सा फ्लावर भी बना सकते हैं, आपको ऊपर का जो भी डेकोरेशन करना हो। और इस तरह से करने के बाद एक फ्लावर पर मैंने रख दिया ये जो रेड वाली चेरीज़ होती है ना वो तो लीजिए तैयार है एकदम मज़ेदार वाली इस Valentine special vanilla strawberry pastry. ये बहुत ही एकदम स्पंजी, बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है, एकदम मार्केट जैसी। और आपने देखा है कितनी आसान है, बिना अंडे, बिना अवन के, बिना कंडेंस मिल्क से तो ट्राई करना बनता है। तो इसे ज़रूर आप बनाएं घर पर और मुझे कमेंट सेक्शन बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.